सभी पार्टियों ने प्रचार में पूरा जोर लगाया हुआ है। आज प्रधानमंत्री मोदी ने मुदबिद्री और फिर अकोला में, अंकोला में रैली की और कांग्रेस पर तीखे हमले किए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस आतंक के आकाओं को बचाने का काम करती है। उधर बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने आज रामनगरम में रोड शो किया, जिसमें जबरदस्त भीड़ देखने को मिली। कांग्रेस के स्टार प्रचारक भी मैदान में हैं। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने हिंदी में रैली कर बीजेपी को निशाने पर लिया। तो ये आज कर्नाटक में चुनावी रैलियों की स्थिति है। सुनते हैं प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी रैली में क्या कहा और फिर प्रियंका गांधी ने क्या हमला बीजेपी पर बोला।
कांग्रेस कर्नाटका को दिल्ली में उनका जो शाही परिवार बैठा है ना, उस शाही परिवार का नंबर वन एटीएम बनाना चाहती है। और हर योजना में 85 परसेंट कमीशन खाने वाली कांग्रेस कर्नाटका को दशकों पीछे ले जाकर गड्ढे में गाड़ देगी। कांग्रेस कर्नाटका में शांति की दुश्मन है, कांग्रेस विकास की भी दुश्मन है। जब कांग्रेस होती है वहां के निवेशक भागने लग जाते हैं। कांग्रेस आतंक के आकाओं को बचाती है, तुष्टीकरण को बढ़ाती है।
डेढ़ लाख करोड़ रुपए लूटे हैं कर्नाटका से। साढ़े तीन सालों में इतने पैसे की कोई सोच भी नहीं सकता। लेकिन हमने देखा कि भैया देखते हैं इन डेढ़ लाख करोड़ रुपयों का बन क्या सकता था। और ताज्जुब होगा आपको जान के, जितना पैसा इन्होंने लूटा है इससे आपके लिए 100 एम्स के अस्पताल बन सकते थे, 2250 किलोमीटर लंबी 6 लेन की एक्सप्रेसवे बन सकती थी, एक सौ सतासी ईएसआई हॉस्पिटल बन सकते थे, 30,000 स्मार्ट क्लासरूम, सोचिए 30,000 स्मार्ट क्लासरूम जिसमें बच्चे पढ़ सकते थे आपके, उनको शिक्षा मिल सकती थी, 30 लाख अफोर्डेबल हाउसिंग के घर, 30 लाख गरीबों के लिए घर बन सकते थे। और इन्होंने क्या किया उन पैसों को? उन पैसों को लूटा।
कर्नाटक में अपनी सरकार को फिर से सत्ता में वापस लाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरी ताकत झोंक दी है। प्रधानमंत्री तीन दिनों के लिए कर्नाटक का दौरा कर रहे हैं, यानी वो तीन दिन कर्नाटक में ही रहेंगे। शुक्रवार पांच मई से रविवार सात मई तक धुआंधार चुनाव प्रचार करेंगे प्रधानमंत्री मोदी। और ये बता रहा है कि बीजेपी वहां कितने दबाव में है और कांग्रेस का जो प्रचार है वहां कितना आक्रामक हो गया है। और यही वजह है कि अब बीजेपी ने अपना कोई भी ऐसा मोर्चा नहीं है जो न खोला हो चुनाव में प्रचार से जुड़ा हुआ। हमारे सहयोगी अखिलेश शर्मा हमारे साथ हैं। अखिलेश, प्रधानमंत्री कहां-कहां रैली कर रहे हैं? तीन दिन काफी होते हैं अगर प्रधानमंत्री किसी एक राज्य में रुकते हैं किसी चुनाव से पहले, तो ये कई तरह के संदेश देता है कि बीजेपी को कड़ी चुनौती मिल रही है। और रणनीति क्या है प्रधानमंत्री की तीन दिन की?
देखिए, अमूमन ये होता है कि हर विधानसभा चुनाव में पीएम नरेंद्र मोदी जमकर चुनाव प्रचार करते हैं, वैसा ही वो कर्नाटक में भी कर रहे हैं, लेकिन समय ज़्यादा दे रहे हैं। निश्चित तौर पर चुनौती कड़ी है बीजेपी के लिए, क्योंकि सत्ता में है पार्टी, दोबारा सत्ता में आना है और इसीलिए पीएम मोदी के चेहरे पर ही बीजेपी को पूरा भरोसा है। यही कारण है कि आज भी वो हैं और अगले तीन दिन भी जो है शुक्रवार से रविवार तक कर्नाटक में रहेंगे। संभवतः जहाँ तक मुझे याद है कि ऐसा कम ही होता है कि पीएम मोदी किसी राज्य में जाएं और रात्रि विश्राम वहीं करें, लेकिन शुक्रवार शनिवार रात भी पीएम मोदी कर्नाटक में ही रहेंगे। और अगर हम इन तमाम दौरों को मिला लें तो करीब सात दिनों का दौरा पीएम मोदी का कर्नाटक का हो जाएगा, जिसमें कि वो अट्ठारह सभाओं को संबोधित कर चुके होंगे। और साथ ही शनिवार को दो बड़े रोड शो भी उनके बेंगलुरु में आयोजित किए जा रहे हैं। शनिवार का पूरा दिन उनका केवल और केवल बेंगलुरु में रोड शो के लिए। तो ये अपने आप में बता रहा है कि किस तरह से बीजेपी ने ज़बरदस्त तैयारी की है पीएम मोदी के चेहरे को आगे रखकर। और हमने ये भी देखा है कि जो उनका चुनाव प्रचार हो रहा है, आज भी वहां पर वो कर्नाटक में चुनाव प्रचार कर रहे हैं, लगातार कांग्रेस पर तीखा हमला कर रहे हैं। तमाम जो ऐसे मुद्दे हैं जिन्हें लेकर कांग्रेस को घेरा जा सकता है, उनको प्रमुखता से उठा रहे हैं। तो बीजेपी को ये उम्मीद है कि पीएम मोदी के चेहरे पर, चेहरे को देख करके जनता कर्नाटक की वहां पर उनको समर्थन देगी।
जी, और इस वक्त जो अब स्थिति है कर्नाटक में, काफ़ी ज़्यादा एंटी इनकम्बेंसी की बात हो रही है, भ्रष्टाचार एक बड़ा मुद्दा है, तो कांग्रेस ने पूरा दबाव बना दिया है एक तरह से। तो बीजेपी प्रधानमंत्री मोदी के पीछे एकजुट है, लेकिन क्या बीजेपी के अंदर जो अलग अलग धड़े थे वो भी पूरी तरह से एकजुट हैं?
देखिए, कई सारे धड़े हैं बीजेपी में, इस बात से इनकार नहीं है, लेकिन वही वही समस्या कांग्रेस के भीतर भी है, जहां पर कि मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार को लेकर डीके शिवकुमार में और सिद्धारमैया में झगड़ा है और बीजेपी ने इस बात को प्रमुखता से उठाया भी है। इसके साथ ही बीजेपी ने कर्नाटक में अपनी सरकार, उसके कामकाज, डबल इंजन की सरकार, केंद्र सरकार के कामकाज, साथ ही लाभार्थियों की चर्चा की है। कहा है कि कर्नाटक में बड़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जिनको केंद्र सरकार की, राज्य सरकार की योजनाओं का फायदा मिला है, तो बीजेपी उसे भी लेकर जा रही है। इसके साथ ही हमने ये भी देखा कि पिछले तीन चार दिनों से हिंदुत्व से जुड़े जो मुद्दे हैं उनको भी प्रमुखता से बीजेपी उठा रही है। और यही कारण है कि जब एक तारीख को बीजेपी का मैनिफेस्टो आया तो उसमें समान नागरिक संहिता को लागू करने की बात की गई, उसमें और भी ऐसे मुद्दे आए हैं जो कि बीजेपी के हिंदुत्व के एजेंडे को आगे बढ़ाते हैं। और कल जिस तरह से कांग्रेस के मैनिफेस्टो में बजरंग दल पर प्रतिबंध लगाने की बात की गई है, उसको लेकर खुद पीएम मोदी ने इसको एक बड़ा मुद्दा बनाया है। आज भी कर्नाटक में कई जगह पर बजरंग दल के लोगों ने इसको लेकर विरोध प्रदर्शन भी किया है।
जी शुक्रिया अखिलेश इस पूरी जानकारी के लिए।